Hello friends, welcome to our new video of Reliance infrastructure. तो फ्रेंड्स, रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर की अगर हम बात करेंगे, हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं back to back five upper circuit जो है हमें रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर में लगते हुए दिख रहे हैं और यहाँ पे आप चार्ट पे भी देख सकते हो, जहाँ पे सिर्फ लास्ट पाँच ट्रेडिंग डेज में हमें ऑलमोस्ट 24.09% की जो है उछाल देखने को मिली है। और क्या इसके पीछे रीजंस थे हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन हमारे नए व्यूअर्स को मैं और कुछ अपडेट्स देना चाहूँगा रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में। तो फ्रेंड्स, उससे पहले मैं आप लोगों को एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको ऑन टाइम जो है रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में और, और भी ट्रेंडिंग शेयर्स के बारे में जो अच्छे खासे रिटर्न्स दे सकते हैं ऑन टाइम इन्फॉर्मेशन मिल सके। सो प्लीज़ सब्सक्राइब। और अभी जल्दी से स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर जब नियर बाय 80 टू 85 था उस टाइम पे मैंने आप लोगों को इन्फॉर्म किया था कि रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर ने जो है सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट को जो है प्ली की थी उस केस के ऊपर जहाँ पे डीएमआरसी से दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन के साथ उनकी जो केस थी तो उसकी सुनवाई हुई थी और वो रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर के पक्ष में लगा था। और वहाँ पे रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर को ऑलमोस्ट डीएमआरसी को 7500 करोड़ जो है देने थे। तो रिसेंटली यानी लास्ट वीक में ही रिलायंस ने फिर से प्ली की कि अभी तक किसी भी तरीके का जो है अमाउंट Reliance Infra को पे नहीं किया गया है और वही उसी का रिजल्ट वही हुआ कि डीएमआरसी ने विद इन 48 आवर्स रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर को 1000 करोड़ रुपीस जो है वो ट्रांसफ़र कर दिए और उसी के चलते जो है हमें इतना अच्छा रैली रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर में देखने को मिला। और यहाँ पे जो बाकी की अमाउंट है उसके लिए जो है डीएमआरसी थोड़ा सा टाइम मांग रहा है, आ, क्योंकि उनको भी बैंक के सेटलमेंट और डिसबर्समेंट जो करना है उसके लिए थोड़ा टाइम चाहिए और वो भी अमाउंट जो है यहाँ पे रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर को मिल सकती है। तो फ्रेंड्स, कुछ इंपॉर्टेंट कीज जो रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में आपको हेल्प करेगी पोजीशन लेने में। सबसे पहली बात, अगर आप रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर का ऑल टाइम हाई देखेंगे तो वो है 2641। इसके फाइनेंशियल्स के बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि कितने कैपेबल है Reliance infrastructure in terms of financials. अगर वो प्रॉफिट कमाती है तो कितने स्ट्रांग हो सकती है। तो ऐसा पॉसिबल नहीं है, ऐसा नहीं बोल सकते कि उसके पुराने हाई प्राइस पे वो कभी चला जाए, या फिर 2009 के टाइम पे जो उनका लास्ट फाइव इयर्स का भी अगर हम चार्ट देखेंगे तो ऑलमोस्ट 620 ये प्राइस रेंज तो इजीली अचीवेबल हो सकती है। कब? जिस तरीके का प्रॉमिस रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर ने किया है कि 2022 तक रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर वो डेप्ट फ्री करने वाले हैं। अगर ये कंपनी डेप्ट फ्री होती है तो डेफिनेटली इनके बिजनेसेस बहुत अच्छे हैं, क्योंकि अनिल अंबानी ग्रुप ने डिसाइड किया है कि रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर और रिलायंस पावर ये दो कंपनियों को वो मेनली बैक करेंगे। अगर ऐसा होता है, डेप्ट फ्री बनते हैं और बैक करते हैं स्ट्रांगली, और अगर इनके जो फाइनेंशियल्स है वो पॉजिटिव आते हैं नेट इनकम उनके जो है वो पॉजिटिव आते हैं तो डेफिनेटली हमें रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर और भी आगे बढ़ता हुआ दिख सकता है। तो based on last one year chart और last one month chart friends मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि on an average anything between rupees sixty to eighty eight और एटी ये जो प्राइस है ये गुड टू बाय प्राइस रह सकती है इस शेयर के लिए। और फिर इसको अगर आप लॉन्ग टर्म होल्ड करने के बारे में सोचते हो तो आप अच्छे खासे प्रॉफिट जो है कमा सकते हो। बाकी ये आपका डिसीजन है, आपको जो बेस्ट लेवल आपके एनालिसिस से लगता है उस पोजीशन पे आप इसमें जो है बाय पोजीशन आपकी बना सकते हो। It's totally depend on you. तो यही सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स थी फ्रेंड्स जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाह रहा था इस वीडियो में। Thank you for watching this video and please subscribe my channel.